जननायक जनता पार्टी के जिला आईटी कोऑर्डिनेटर पिंजौर निवासी अलख निरंजन चौबे के घर पर अज्ञात लोगों ने डंडों तलवार से किया हमला। घटना सीसीटीवी कैमरे में कैद, पुलिस को दी शिकायत, पुलिस जांच पड़ताल में जुटी। जननायक जनता पार्टी के जिला आईटी कोऑर्डिनेटर पिंजौर शहर की शिव कॉलोनी के निवासी अलख निरंजन चौबे के निवास पर बीती देर रात रविवार को तीन अज्ञात लोगों ने लाठियों और तलवार के साथ घर पर हमला बोल दिया। उस समय घर पर जिला आईटी कोऑर्डिनेटर अलख निरंजन चौबे परिवार समेत सोए हुए थे कि घर के सभी सदस्य बुरी तरह से डर गए। जजपा जिला आईटी कोऑर्डिनेटर अलख निरंजन चौबे ने सोमवार को पुलिस में दी शिकायत देने के बाद मीडिया से बात करते हुए बताया कि रविवार की देर रात को तीन अज्ञात लोग उनके घर के बाहर आए और दरवाजे को डंडों, तलवार से पीटने लगे। इनमें दो लोगों के मुंह पर कपड़ा बांधा हुआ था, जबकि एक का चेहरा दिखाई दे रहा था। JJP जिला आईटी कोऑर्डिनेटर अलख निरंजन चौबे ने बताया कि 15 से 20 सेकंड तक तलवार और डंडों से गेट को पीटने के बाद वापस भाग गए। रात को पड़ोसियों को कॉल किया तो शोर मचने के बाद तीन अज्ञात लोग भाग गए थे, जबकि डंडे वहीं छोड़ गए और बिजली का मीटर भी तोड़कर चले गए हैं। JJP जिला आईटी कोऑर्डिनेटर अलख निरंजन चौबे ने पुलिस में दी शिकायत में उसके परिवार और उसे जान को खतरा बताया है और जल्द से जल्द इन अज्ञात लोगों के विरुद्ध कार्रवाई करने की मांग पुलिस से की है। इस संबंध में JJP जिला आईटी कोऑर्डिनेटर अलख निरंजन चौबे ने पार्टी हाईकमान को भी इस मामले के बारे में अवगत करा दिया है। गौरतलब है कि अलख निरंजन चौबे को हाल ही में जननायक जनता पार्टी जिला पंचकुला का आईटी कोऑर्डिनेटर बनाया गया था और इस संबंध में पिंजौर और कालका के कार्यकर्ता और पदाधिकारीगण हरियाणा के पूर्व उप मुख्यमंत्री दुष्यंत चौटाला से भी चंडीगढ़ मिलकर आए थे। पार्टी हाईकमान इस मामले में क्या कार्रवाई करता है, ये आने वाला समय बताएगा। फिलहाल JJP पार्टी जिला आईटी कोऑर्डिनेटर अलख निरंजन चौबे के परिवार सदमे और दहशत में हैं। इधर पिंजौर पुलिस भी इस मामले की गहनता से जांच पड़ताल करने में जुटी हुई है।